पास एट्थ साइंस, लेशन वन, क्रॉप प्रोडक्शन एंड मनेजमेंट, बेटा इन वीडियो में हम आपकी जो बुक में लेशन है, फर्स लेशन, उसके टेक्स्ट वुक क्वेस्टन को सॉल्व कर रहे हैं, इस वीडियो में हम फिफ्थ क्वेस्टन को सॉल्व करेंगे, हमने फर्टिलाइजर और मैनियोर में डिफ्रेंस बताने हैं, तो ये डिफ्रेंस बताने के लिए हम अपने कॉपी के पेज को सेंटर में से लाइम खींच के, एक तरफ फर्टिलाइजर लिख देंगे, एक तरफ मैनियोर लिख देंगे और ऐसे सॉल्व करेंगे, ठीक है प से बनी है ठीक है जबकि मैनियूर क्या है यह organic substance है organic substance का मतलब कि यह पेड पौदों या जानवरों के जो बचा कुचा चीज है जो dead bodies है उनके गलने सडने से यह मैनियूर बनती है वेटे fertilizer को हम chemical fertilizer भी बोलते हैं जबकि मैनियूर को हम compost भी बोलते हैं देशी खाद भी बोलते हैं okay second difference is it is prepared in factories fertilizer हमेशा factory में बनती है जबकि manure manure is prepared in fields by decomposition of animal plant and human waste जो manure है जो खेतों में या soil में पैदा होती है इसमें हम animals plants और इनसानों का जो waste material है वो सारा कचरा कूड़ा जो है वो एक टोवा हम उसमें डाल देते हैं और फिर उसको मिट्टी से डख देते हैं तो दीरे दीरे वो गलसड के खाद में बदल जाता है manure में बदल जाता है third point is does not provide humus to the soil अगर हम खेतों में fertilizer डालते हैं तो उससे मिट्टी को humus नहीं मिलता humus का मतलब उसे organic material नहीं मिलता humus एक layer होती है मिट्टी के उपर जो गलसड रहे पत्तों बगएरा से बंदती है जह spongy layer होती है इससे मिट्टी नरम हो जाती है मिट्टी के अंदर oxygen बढ़िया से जाने लगती है और मिट्टी की पानी को absorb करने की capacity बढ़ जाती है ठीक है बेटे, so humus is very important for soil बट अगर हम खेत में fertilizer डालते हैं तो उसको humus नहीं मिलता जबकि manure provides humus to the soil अगर खेतों में हम manure डालते हैं तो उसे मिट्टी को humus मिलता है यनि के मिट्टी के जो उपर वाली layer है वो soft रहेगी ज़्यादा पानी absorb करेगी, ज़्यादा हवा को absorb करेगी इससे फसल ज़्यादा अच्छे तरीके से grow कर पाएगी ठीक है fourth point, it is rich in plant nutrients जो fertilizer होते हैं इसमें nutrients बहुत ज़्यादा मातरा में होते हैं जबकि जो manure है, that is relatively less rich in plant nutrients इसमें plant nutrients fertilizer के comparison में कम quantity में होते हैं last point is, long term uses has adverse effect on soil अगर fertilizer को लंबे समय तक हम खेतों में इस्तमाल करें तो उसका मिट्टी के ऊपर नुकसान दाइक पर वहाँ पड़ता है उससे मिट्टी को नुकसान होता है, ठीक है? यहाँ पे देखिए, किसी किसान ने अपने हाथों में ये chemical fertilizer उठा रखे हैं यह यूरिया के particles हैं, तो यूरिया खेतों में चिर्काव जिसका किया जाता है तांकि उसकी पैदाबार बढ़ सके, यह chemical fertilizer है, ठीक है? अच्छा, यहाँ इदर, मैन्योर में 5th point है, long term use improves soil fertility अगर हम मैन्योर का लंबे समय तक कई साल तक इस्तमाल करें तो उससे मिट्टी की जो उपजाव शक्ती है, वो बढ़ती है तो बेटे, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे compost किसी ने हाथ में उठा रखा है compost यानिके देशी खाथ, जो के पेड़ पौदों की रहन खून जा जानवरों का जो waste material है, उससे बनाए है इसमें आप worms भी देख सकते हो, red color के worms, जिसे हम earthworm भी बोलते हैं, ठीक है तो इसकी सहता से बहुत ज़्यादा यह उपजाव हो जाती है This is one of the very important question, मेटे ऐसी वाकी important question करने के लिए भी आप हमारा चैनल राजन सर के साइंस उत्तर इस वे वाकी वीडियो सर्च कर सकते है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको like करें, comment करें, share करें और हमारे चैनल को subscribe जरूर करें